हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपको bsc ki Tayari हम कैसे करें या बीटेक की तैयारी या बीकॉम या बीए या किसी भी कंपटीशन की हम तैयारी कैसे करें, आज इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो जैसे कि हम bsc ki Tayari kaise kre उसके लिए हमें क्या-क्या करना होगा। सबसे पहले हमें सिलेबस मालूम होना चाहिए। क्या मालूम होना चाहिए? सिलेबस। अब सिलेबस जब हमें पता है, अगर नहीं पता सिलेबस आपको तो मैंने यूट्यूब पर BSc first sem, second sem, third sem और फोर्थ सेम का पूरा सिलेबस डाल दिया है। बस आपको सर्च करने की देर है। आप जैसे बीएससी फोर्थ सेम सिलेबस लिखेंगे मैथमेटिक्स, तो उसके साथ चैनल का नाम जोड़ दें, जैसे Bsc coaching aligarh। ठीक है, मैंने पूरा सिलेबस डाल दिया है मैथमेटिक्स का। वैसे आप केमिस्ट्री और फिजिक्स का सिलेबस अगर जरूरत हो तो आप अपने किसी भी नजदीकी जो बुक सेलर होते हैं उनके पास सिलेबस मिल जाता है, या आप कॉलेज से टीचर से संपर्क करेंगे तो सर भी आपको बता देंगे। ठीक है, और बीएससी फाइनल ईयर का सिलेबस कोई चेंज नहीं है। बीएससी फाइनल ईयर में तो वही चार बुक हैं, complex analysis, real analysis, numerical analysis और लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम। तो बीएससी फाइनल का सिलेबस तो चेंज है नहीं, बस इनका ही new education, new education policy के अकॉर्डिंग चेंज हुआ था। हमारे पास सिलेबस तैयार हो गया, सिलेबस हमने ले लिया। अब हमारे पास बुक्स होनी चाहिए। बुक्स भी आप कॉलेज में जब क्लास करते हैं तो टीचर जो बुक बताएं आप वो बुक खरीदें। वैसे आप किसी भी राइटर की बुक ले सकते हैं, चैप्टर सबके सेम होते हैं, क्वेश्चन बस आगे पीछे दे रखे होते हैं, किसी में वो एग्जाम्पल है तो किसी में वो क्वेश्चन है। ज्यादा से ज्यादा टेन परसेंट क्वेश्चन चेंज होते हैं, तो इसलिए जो बुक आपको पसंद आए वो ले सकते हैं या कॉलेज से टीचर के अकॉर्डिंग भी ले सकते हैं। हमारे पास सिलेबस है, बुक्स है, और मैं आपको लास्ट में एक सीक्रेट बताऊंगा जिससे कि आपके नाइन्टी परसेंट मार्क्स आ जाएं। ठीक है, तो चलिए अब हम तीसरा टॉपिक लेते हैं, टाइम टेबल। हमारे पास सिलेबस आ गया, बुक्स आ गई, अब हमें टाइम टेबल सेट करना है कि कब किसको क्या-क्या पढ़ना है, ये बहुत जरूरी है। आइए, जैसे मैंने निकाला है थ्री टू और टू का रेशो, थ्री टू टू का, तीन घंटे आप मैथ को देंगे, दो घंटे आप फिजिक्स को देंगे और दो घंटे आप केमिस्ट्री को देंगे। तीन घंटे मैथ को, दो घंटे फिजिक्स को और दो घंटे केमिस्ट्री को। आपने अगर सात घंटा डेली दे दिए तो मैं दावे के साथ कहता हूं कि आपको सत्तर परसेंट लाने से कोई भी नहीं रोक सकता।
ठीक है। अब आपके पास समय कैसे चूज करेंगे कि हमें ये 3 घंटा मैथ के कब देने चाहिए, फिजिक्स के लिए कब देने चाहिए और केमिस्ट्री के लिए हमें 2 घंटे कब देने चाहिए। तो उसके लिए सबसे पहले हम मैथ पर डिस्कस करते हैं। अगर आप मैथ के लिए 3 घंटा देते हैं तो आप अपना टाइम शाम को रखें मैथ का। जैसे आप 7 से 10 तक रख सकते हैं या 8 से 11 तक रख सकते हैं या 9 से 12 तक, इनमें से कोई सा एक टाइम चूज कर ले। 12 बजे के बाद आपको नहीं पढ़ना, फिर आपको सोना है, ठीक है, क्योंकि फिजिक्स और केमिस्ट्री भी पढ़नी है। अब इनमें से जैसे 3 घंटे लगातार नहीं पढ़ेंगे, आप 45 मिनट पढ़ेंगे और 15 मिनट में आप मौज लेंगे, रेस्ट करेंगे, कुछ भी देख सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। मतलब अपने माइंड को फ्रेश रखने के लिए आप सॉन्ग भी सुन सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। फिर उसके बाद दूसरा पीरियड 45 मिनट का लेंगे, फिर आप मैथ में लग जाएंगे, फिर उसके बाद 15 मिनट का रेस्ट लेंगे और फिर 45 मिनट आप रेस्ट करेंगे, पढ़ेंगे, मैं मैथ की तैयारी करेंगे और फिर आप रेस्ट करेंगे। तो इस प्रकार आपके 45-45 मिनट के 3 पीरियड बनेंगे मैथ के, ठीक है। उसके बाद अब बात आती है, पहले केमिस्ट्री को लेते हैं। केमिस्ट्री को आपको सुबह को पढ़ना है, क्योंकि केमिस्ट्री थोड़ी याद करने में बच्चे परेशानी करते हैं, तो केमिस्ट्री आपको सुबह ही को पढ़ना है। अब वो पढ़ेंगे कैसे? यदि आपने ये टाइम चूज किया है तो आप पढ़ेंगे फिर 4 से लेकर 6 तक। ये टाइम चूज किया है तो आप पढ़ेंगे 5 से लेकर 7 तक। अगर ये टाइम चूज किया है आपने तो पढ़ेंगे 6 से लेकर 8 बजे तक, क्योंकि आपको 6 घंटा आराम करना बहुत जरूरी है। कम से कम 6 घंटे आप सोएंगे तो फ्रेश रहेंगे, इससे कम सोएंगे तो आप टेंशन में आ सकते हैं। तो इसीलिए मैंने बताया, जैसे मैथ में आप 15-15 मिनट देंगे रेस्ट के लिए, मनोरंजन के लिए, कोई भी सॉन्ग सुने जो तुम्हें पसंद आए, ऐसे ही फिजिक्स में देंगे और ऐसे ही केमिस्ट्री में देंगे। अब बात रही फिजिक्स की, केमिस्ट्री हम सुबह देखेंगे, शाम को हम मैथ पढ़ेंगे। अब फिजिक्स कब पढ़ें? अब आप फ्रेश होइए, आराम से घूमिए फिरिए। अब आपका आता है अगला कॉलेज। अब बताऊंगा फिजिक्स आप कहां पढ़ेंगे, क्योंकि ज्यादा दबाव में भी नहीं रहना है। चलिए चौथे नंबर पे पहले मैं नोट्स ले रहा हूं। जो भी टॉपिक आप करेंगे, मैथ या फिजिक्स या केमिस्ट्री, सबके फर्स्ट क्लास दो दो नोट्स बनाएंगे। मैथ का रफ एक तरफ और दूसरे नोट्स में फेयर, ठीक है। तो आपको रफ भी बनानी है और फेयर भी बनानी है। नोट्स बहुत अहम भूमिका निभाते हैं जब एग्जाम का समय होता है, ठीक है। और आपके पास हाईलाइट वाली पेंसिल भी होनी चाहिए, जिससे कि आप हाईलाइट कर दें कि कौन सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ये भी बताऊंगा कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन-कौन से होते हैं, ठीक है। तो नोट्स आपके लिए बहुत जरूरी हैं। इसके बाद आता है कॉलेज।
अब कॉलेज पर क्या करेंगे, आप सुबह को कॉलेज जाएंगे। कॉलेज तो आपको वास्तव में डेली जाना चाहिए, जिससे कि टीचर और आपके बीच में केमिस्ट्री बने, टीचर और आपके बीच में संपर्क हो, टीचर कम से कम आपके नाम को जाने। अगर आप कॉलेज नहीं जाते हैं तो प्रैक्टिकल समय पे आपको परेशानी हो सकती है, क्योंकि टीचर्स लोग ये सोचते हैं कि कभी क्लास तो आया नहीं और प्रैक्टिकल करने आ गया। तो जो स्टूडेंट डेली कॉलेज जाते हैं उन्हें प्रैक्टिकल में भी उतना ही लाभ मिलता है। आइए अब आपके कॉलेज में अगर दो पीरियड मिस हैं, ठीक है, या एक दो पीरियड के बीच में गैप मिलता है दो घंटे का, एक घंटे का, उस समय आप उस टाइम को बर्बाद ना करें, उस समय आप फिजिक्स करें। किसी भी कीमत पर वो टाइम या पीरियड खाली नहीं रहना चाहिए। आपको कॉलेज में ही बैठकर अगर आपके पीरियड खत्म हो जाते हैं तो फिर आपको दो घंटे एक्स्ट्रा देने हैं, या बीच में आपको पीरियड टाइम में खाली मिलता है कोई समय, तब भी आपको फिजिक्स को समय देना है। अर्थात दिन में आपको जो टाइम पसंद आए वो एक ही टाइम चूज कर लें पूरे दो घंटे के लिए कि हमें दो घंटे में फिजिक्स कवर करनी है। तो हमने आपको बताया अभी सिलेबस, फिर बुक्स, फिर टाइम टेबल, टाइम टेबल के बाद फिर आता है नोट्स और फिर आते हैं कॉलेज। तो आपको ये सारी बातें करनी है। आगे अब कॉलेज के बाद क्या होता है, छठे नंबर पे आती है कोचिंग। अब कोचिंग की बात, यदि आपकी क्लास में पीरियड मिस होते हैं तब आप क्या करेंगे? इसलिए आप किसी कॉलेज, अपने जो कॉलेज के पास नज़दीक जहां भी आप पढ़ते हैं, तो आप अपना कोचिंग या ट्यूशन की सुविधा बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप बीएससी कर रहे हैं तो कम से कम बीएससी जैसे स्टूडेंट होने चाहिए। ये नहीं है कि आप बीएससी कर रहे हैं और आप पे आता कुछ नहीं है तो वो बिल्कुल बेकार है। आप बीटेक करें, बीकॉम करें, बीएससी करें, अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो उसका सॉल्यूशन है, आप कहीं ना कहीं कोचिंग जरूर करें, ठीक है। आइए इसके बाद अगला टॉपिक आता है यूट्यूब। अब यूट्यूब की बात आती है, अगर आप कॉलेज डेली करते हैं, क्लास बहुत कम मिस होती है, तो आप यूट्यूब की मदद ले सकते हैं, फिर कोचिंग की जरूरत नहीं है, क्योंकि यूट्यूब पर लगभग 20 से 30% मिल जाता है। लेकिन हाँ, जो बड़े-बड़े क्वेश्चन होते हैं, टिपिकल क्वेश्चन होते हैं, उन्हें टीचर यूट्यूब पर नहीं डालते, जबकि मैं सबसे ज्यादा यूट्यूब पर अपनी मैथमेटिक्स की वीडियो डालता हूं। आप मैकेनिक्स की कोई भी टॉपिक सर्च करें, वो मेरा वीडियो आपको जरूर मिलेगा, वो पूरी प्लेलिस्ट मिलेगी। अभी मैंने पूरी प्लेलिस्ट सेट नहीं की थी क्योंकि सिलेबस चेंज हुआ है, अब मैं प्लेलिस्ट को सेट करूंगा। अभी तक आप टॉपिक वाइज टॉपिक प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो मैकेनिक्स की कोई भी वीडियो या कोई भी लेक्चर आप सर्च कर सकते हैं। सर्च अगर करें कोई भी टॉपिक मैकेनिक्स का तो उसके साथ चैनल का नाम जोड़ देंगे तो वो यूट्यूब पे सबसे ऊपर आ जाता है। रियल एनालिसिस की, कॉम्प्लेक्स एनालिसिस की, न्यूमेरिकल एनालिसिस की, ये सारी वीडियो मैंने चैप्टर वाइज चैप्टर प्लेलिस्ट बना रखी है। थ्री डायमेंशनल ऑफ ज्योमेट्री की पूरी बना रखी है, ठीक है, डिफरेंशियल और इंटीग्रल कैलकुलस की पूरी बना रखी है। बस आपको सर्च करने की देर है।
चलिए, तो यूट्यूब पे भी आप मदद ले सकते हैं। अब यूट्यूब से मदद लेने के बाद सबसे बड़ी बात होती है रेगुलरिटी। रेगुलरिटी का मतलब यह है कि आपने अगर मैथ को 3 घंटे समय दिया है तो डेली आपको 3 घंटे देना ही होगा। यह नहीं है कि आप कभी क्या चलो कल पढ़ लेंगे, अरे परसों पढ़ लेंगे, अभी तो पेपर का टाइम है। एक साथ कुछ भी नहीं होता। और कुछ बच्चों में इतनी गंदी आदत होती है कि वो सिर्फ याद करते हैं। याद करने वाला स्टूडेंट 70% को भूल जाता है। यदि अगर आपको कोई मैथमेटिक्स का क्वेश्चन आता है तो आप उसे रफ पर निकाल कर देखिए। अगर फिजिक्स का कोई आर्टिकल प्रूफ करना आप पर आता है तो आप उसे रफ पर निकाल कर देखिए। आपने मैथमेटिक्स की एक यूनिट तैयार कर ली तो उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिखने के बाद उन्हें सॉल्व करके देखिए बिना बुक के। अगर आप केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं और केमिस्ट्री आपको याद हो गई तो जब नोट्स बनाएंगे उस समय वो बिना देखे नोट्स बनने चाहिए, ठीक है। ऐसे नहीं है कि आपने बस याद कर लिया फिर छोड़ दिया। आपने याद कर लिया है तो उसे लिख के देखिए, क्या आप लिख सकते हैं उसे? अगर आपने वो लिख लिया तो गारंटेड है कि आपके नंबर 80% से ऊपर आएंगे, क्योंकि हैंड एक्सरसाइज बहुत जरूरी है। जब तक आप क्वेश्चन याद करके उसे अपने हाथ से नहीं लिखेंगे, चाहे मैथमेटिक्स हो, चाहे फिजिक्स हो, चाहे केमिस्ट्री हो, तब तक कुछ भी नहीं हो सकता। क्लियर? तो इसलिए आपसे यह प्रार्थना है कि आप जो भी याद करें उसे अपने हाथ से जरूर लिखें और ऐसे फर्स्ट क्लास नोट्स बनाएं कि एग्जाम टाइम में केवल नोट्स ही से काम चल जाए, बुक उठाने की जरूरत न पड़े। इसके बाद हैंड एक्सरसाइज मैंने बता दी आपको कि हर क्वेश्चन हाथ से निकलना बहुत जरूरी है। क्लियर? उसके बाद आप बनेंगे, नवे में आपकी हैंड एक्सरसाइज हो गई और 10वें नंबर पे आप टॉपर्स बन जाएंगे। टॉपर्स कैसे टॉपर्स बनेंगे, इसके लिए भी मैं आपको एक वीडियो डालूंगा जिसका नाम है कि मुझे तो 90% से नंबर कम नहीं चाहिए, मैं क्या करूं। जो स्टूडेंट 90% से ऊपर लाना चाहते हैं उनके लिए भी मैं बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स दूंगा। यहां तो आज मैंने आपको बताई थी कि Bsc ki Tayari आप kaise kre। हां, पिछले 5 साल के अनसॉल्व क्वेश्चन देख लें और उन्हीं के अकॉर्डिंग आपको यह पता पड़ जाएगा किस चैप्टर से कितने नंबर का आता है, उसी हिसाब से आप चॉइस कर लें, ठीक है। और आपको एक सीक्रेट बात बताऊं, यदि पेपर सब्जेक्टिव आया तो पूरा पेपर आउट करके दूंगा आपके लिए गारंटी से, मगर पेपर सब्जेक्टिव आना चाहिए, ठीक है।